पांच के फंड के WINNING SERIES-75 में मिलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Consider the following statements with regard to the Strait of Hormuz. Hormuz जो स्ट्रेट है उसके बारे में आपको स्टेटमेंट्स दिए हैं। One, completely closed by the combined territorial waters of Iran and United Arab Emirates. ये पूरा क्लोज हो गया है, कंप्लीटली क्लोज ऐसा कहा जाता है दोनों के टेरिटोरियल वाटर से, ईरान और United Arab Emirates. Second statement है sea passage to the Gulf of Persia, है ना, ये गल्फ ऑफ पर्शिया को एक सी पैसेज देता है, ठीक है। Which of the above statements is और आर करेक्ट, कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है? क्लिक कीजिए, किया, ओके, चलो मैं क्लिक करता हूं, मैच करो answer. Answer is B, only two is correct. ये गल्फ ऑफ पर्शिया जो है इसको सी पैसेज देता है, सी पैसेज देता है इन द सेंस कि गल्फ ऑफ पर्शिया से ये Strait of Hormuz जो है ये गल्फ ऑफ ओमान में इसको ला लेता है, और गल्फ ऑफ ओमान जो है ये अरेबियन सी को कनेक्ट करता है, ठीक है, ध्यान में आया? तो इसी वजह से ये सी पैसेज देता है। अब completely close by the combined territorial waters of Iran and United Arab Emirates, ये नहीं है, है ना, तो ईरान है लेकिन यूएई नहीं है, यूएई की जगह ये ओमान है। क्या है? ओमान है। अब ओमान कैसा है? तो ओमान जो है वो और ईरान ये किस ढंग से, थोड़ा मैप से हम देख लेते हैं, चलो देख लेते हैं। ये देखो, ये देखो Strait of Hormuz है और ये जो है ओमान, ये ओमान का ये जो है एक्चुअली यूएई है यहाँ पे और इधर ओमान है, लेकिन ये ओमान का क्या है, ये एस्क्लेव है ओमान का, ठीक है। ओमान का ये एस्क्लेव यानी मुसंदम पेनिनसुला, ये ओमान का एस्क्लेव है, ठीक है। तो ये ईरान और ओमान इसके बीच में है, ठीक है। ये दोनों का ऐसा है कि दोनों का यदि टेरिटोरियल वाटर देखा जाए तो दोनों ने अपना टेरिटोरियल वाटर 12 नॉटिकल माइल्स जो है वो कर दिया है, इधर से भी 12 अब ये इतना छोटा पैसेज है, बहुत ही छोटा पैसेज है और इसी वजह से ऑलमोस्ट क्लोज हो गया ये, है ना, कंप्लीटली क्लोज हो गया। तो ऑब्वियसली यहाँ से इंटरनेशनल वाटर दिखता ही नहीं भाई, है ना, तो इसको ये कहते हैं। अब ऐसी जब सिचुएशन आती है जहाँ पे आ, ये जो है इंटरनेशनल वाटर रहता नहीं, उसमें एक पैसेज जो है वो दिया जाता है, वो पैसेज को कहते हैं इनोसेंट पैसेज। क्या कहते हैं? इनोसेंट पैसेज, है ना। ये इंटरनेशनल जो सी लॉज है यूनाइटेड नेशन का, उसके तहत आता है। ठीक है, चलो देख लेते क्या न्यूज में है। न्यूज में ऐसे है भाई कि यूएस की नेवी जो है चिल्ला रही जोर जोर से, भाई हट जाओ हट जाओ हट जाओ, ईरान इन टेंस एनकाउंटर, है ना। ये साइक्लोन क्लास पेट्रोल शिप है यूएसएस की सिरोको और spearhead class expeditionary fast transport UNS NS Choctaw Country जो है, ये एक दो जो है शिप्स जा रहे थे, उसके बीच में से अब ईरान की जो है तीन पेट्रोलिंग नौकाएँ बीच में आ गई थी, जबरदस्त, इतने नजदीक आ गई थी, इतने क्लोज आ गई थी कि बस अभी ये टकराने वाले थे, अनसेफ हो गया था, प्रोफेशनली अन बिहेवियर जो है अनप्रोफेशनल लेवल पर हो गया था और यदि गलती से थोड़ा भी कैलकुलेशन गलत हो गया रहते तो कोलिजन हो गया रहता, यानी ऐसे इस ढंग से क्यों आए भाई, है ना, तो इसी वजह से ये न्यूज में है। चलो देख लेते हैं next question. Recently four new corals found in the Indian Ocean. Indian Ocean में नए corals पाए गए चार, ठीक है। Consider the following facts with regard to this new discovery. ये नई खोज हो गई है corals के बारे में, इसके बारे में आपको फैक्ट्स दिए गए हैं। वन आर अजूजैंथेलेट corals है, अजूजैंथेलेट है। दूसरा है nourishment from the solar rays reach to the shallow water, है ना, सोलर रेज से जो शैलो वाटर में जाते हैं उससे नरिशमेंट करते हैं। Three found in a Lakshadweep islands water, ये कहाँ पे पाए गए हैं? लक्षद्वीप आइलैंड वाटर में पाए गए। ऐसे तीन स्टेटमेंट दिए हैं, आपको फैक्ट्स कौन से करेक्ट है वो चूज करना है, ठीक है। कर लिया आपने, मैं क्लिक कर रहा हूं। Answer is A, only one is correct. These are a zooxanthellate corals है, ये zooxanthellate नहीं है, ठीक है। अब खास बात देखो, अजूजैंथेलेट है। अब जूजैंथेलेट जो corals है वो शैलो वाटर में ही पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये अजूजैंथेलेट है तो ये एक डेप्थ में पाए जाते हैं। अराउंड इनकी डेप्थ यदि देखा जाए तो एक 200 मीटर से लेके तो 1000 मीटर डेप्थ तक ये पाए जाते हैं, ठीक है। अब ये कोई सन रेज पर डिपेंड नहीं है, सोलर रेज पर डिपेंड नहीं है, तो किस पर है? तो इनका नरिशमेंट जो होता है ये दूसरे अलग-अलग प्रकार के जो प्लैंकटॉन्स होते हैं, है ना, अलग-अलग प्रकार के जो प्लैंकटॉन्स होते हैं उसके ऊपर ये, यानी उसकी वो इनकी खुराक है, ठीक है। चलो देख लेते हैं न्यूज क्या है। भाई न्यूज ऐसी है कि ये, अ, चार धुरंधर जो है न्यू corals पाए गए हैं। ये पब्लिश्ड हो गया है Thalasses and International Journal of Marine Science, Thalasses में ये पब्लिश हो गया है। इसमें पार्टिसिपेट कौन किया है? Scientist from Zoological Survey of India, ZSI के साइंटिस्ट है, उन्होंने पार्टिसिपेशन किया था। ये हार्ड corals है और ये स्पीसीज सॉलिटरी पाई जाती है, ग्रुप में नहीं पाई जाती, सॉलिटरी पाई जाती है, ठीक है। ये, अ, थोड़ा कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर स्ट्रक्चर है, देखो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, कॉम्प्लेक्स एकदम से सख्त बना है। हार्ड corals होते हैं, है ना, बहुत ही सख्त होते हैं। और ये जो है धीरे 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 रिप बिल्डिंग में बिल्डअप होते रहते। नॉन रिप बिल्डिंग, अ, corals में ये अभी तक आइडेंटिफाई नहीं हुए। चार प्रकार के हैं। यह है Truncatoflabellum crassum, दूसरा है इनक्रोस्टेटम, तीसरा है इर-, इरेगुलरी, और चौथा जो है वो है एक्युलेटम। ये चार हो गए, ठीक है, ध्यान में आए। इन जनरल थोड़ा ध्यान में रखो ना, ऐसा कुछ इन जनरल बहुत डिटेल में पूछा नहीं जाता, सिर्फ फैमिली वगैरह पूछा जा सकता है, कौन से फैमिली से बिलोंग करते हैं, क्या करते हैं, है ना, ये सब चीजें हो जाती। तो अब ये कौन सी फैमिली है, देखो यहाँ पे Flabellidae family, Flabellidae, ये कहाँ पे है? तो जापान, फिलीपाइंस और ऑस्ट्रेलियन वाटर्स में ये पाए जाते हैं, ठीक है, right. Third question, where the Negev desert located? Negev desert कहाँ है? A USA, B Israel, C Australia, D China. Click करें आंसर, एकदम से सिंगल लाइन है। ओके चलो मैं क्लिक कर रहा हूं, मैच करूं। Answer is B Israel. Israel में ये जो है negev desert है। ये negev desert जो है actually it's a rocky desert. ये कैसा है? रॉकी डेजर्ट है, ठीक है, राइट। ये Israel और पैलेस्टाइन इसके बीच में है। Israel में इसका 60% एरिया कवर होता है। ये इन जनरल ट्रायंगुलर शेप का है, रफली ट्रायंगुलर। देख लेते थोड़ा सा मैप देख लेते।
देखो मैं आप देख लेते, ये जो है इस ढंग से है, यहाँ से यहाँ से लेके तो ये इस ढंग से है, इस ढंग से है वो, है ना, इरेगुलर ऐसा। ये जो है यहाँ पे ये फुल डेजर्ट है, बहुत ज्यादा डेजर्ट है, है ना, रॉकी डेजर्ट है और बहुत ही एक्चुअल डेजर्ट यहाँ पे पाया जाता है। थोड़ा सा यहाँ पे एरिड एक कंडीशन आती है, ये वाला एरिया थोड़ा सा एरिड कंडीशन का है और ये थोड़ा सा कम, मतलब जैसे जैसे नॉर्थ में जाते रहते हैं तो उतना उतना उसके आ, जो ये है डेजर्ट की कंडीशन कम होती जाती है। ये जो है इस साइड में सिनाई आइलैंड जो है, हाईलैंड्स है, सिनाई हाईलैंड्स, यहाँ से ये पैक है। ये साइड यदि देखा जाए तो ये एरिया है, ये जॉर्डन रिफ्ट है। ये क्या है? जॉर्डन रिफ्ट है। ये जॉर्डन रिफ्ट से ये इधर में पैक है, ठीक है। तो इस ढंग से ये है। क्यों न्यूज में देख लेते थोड़ा सा भाई, न्यूज ऐसी है कि Israel uncovers remains of mosque, बहुत इंपॉर्टेंट है। कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है यहाँ पे, उसके कॉन्टेक्स्ट में है। Negev desert में एक एंशिएंट मॉस्क का आर्कियोलॉजिकल साइट पाई गई है। ये कंफर्म करते हुए कि उस वक्त किस ढंग से रीजन का ट्रांजिशन हो गया क्रिश्चियनिटी से इस्लाम में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये करीबन 1200 साल पुरानी है साइट। खास बात क्या है कि एक स्क्वायर रूम मिली है, है ना, एक वॉल मिली है facing the direction of Mecca, बराबर है। अब खास बात है कि उसके नजदीक एक लग्जरियस बिल्डिंग भी मिली है जहां पे टेबल है, ग्लास आर्टिफैक्ट्स है, ये सब दिख रहा है। तो ये पता चलता है कि वहां के लोगों का वेल्थ कंडीशन किस ढंग की थी, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Consider the following statements. One, Speaker of the Legislative Assembly, when the House in a session can call for floor test if he consider that government has lost its majority. Speaker जो है लेजिस्लेटिव असेंबली में जब सेशन शुरू है तब floor test बुला सकता है यदि उसको लगता है कि भाई गवर्नमेंट डामाडोल है, लॉस्ट हैज इट्स मेजॉरिटी। दूसरा, Governor of a state can call for the floor test if he received a request letter with the signature of more than 50% of the member of legislative assembly. Governor जो है ये floor test कर सकता है यदि 50% से ज्यादा एमएलए ने उनको रिक्वेस्ट की कि भाई आप floor test करो तो। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Which of the above statement is or are correct? समझ लिया, दो स्टेटमेंट्स है।
क्लिक करूं मैं, मैच करेंगे answer, okay, answer is A, only one is correct, एक ही करेक्ट है, दूसरा नहीं है। That means speaker have power, यदि उसको लगता है, if he believed, उसको दिखता है कि भाई गवर्नमेंट ने अपनी जो है पकड़ छोड़ दी है, तो कर सकता है। अब गवर्नर कर सकता है क्या? Yes, governor can also call for the floor test, लेकिन किसी एमएलए ने बताया तो नहीं। हम्म। यदि हाउस जो है, if house is not in a session, जब हाउस का सेशन शुरू नहीं है ऐसे वक्त गवर्नर को पावर होता है, यदि उसको लगता है कि भाई सरकार डामाडोल हो गया है, तो दोनों का पावर है, जब सेशन है तब स्पीकर, जब सेशन नहीं तब गवर्नर। ये क्लियर आइडिया जो है सुप्रीम कोर्ट ने बताई है। चलो देख लेते हैं क्या है न्यूज। भाई न्यूज ऐसी है कि इंडियन पॉलिटिक्स में काफी कुछ गर्मा गर्मी है, है ना। एक जमाना था कि आयाराम गयाराम जो था, आयाराम गयाराम एक कॉन्सेप्ट था, वो आयाराम गयाराम कॉन्सेप्ट, अ, को कट करने के लिए एंटी डिफेक्शन एक्ट लाया गया, उसमें सुधार कर दिया गया। लेकिन आज भी हम जो है इंडियन पॉलिटिक्स में जबरदस्त ड्रामा देखते हैं ना, बहुत ही अलग तरीके का हम इंडियन पॉलिटिक्स में सिनेरियो देख रहे हैं। उसमें से एक है महाराष्ट्र की पॉलिटिकल, अ, क्राइसिस, जहां पे उद्धव ठाकरे जो है उनकी गवर्नमेंट जो है खतरे में आ चुकी है, कॉन्स्टिट्यूशनल खतरा आ गया है, और इसी वजह से floor test के बारे में गवर्नर के पावर क्या है वो फोकस में आ गया। आर्टिकल 174 टू बी यदि देखा जाए तो गवर्नर असेंबली को डिसॉल्व कर सकता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एड एंड एडवाइस से। लेकिन यदि ऐसा है कि भाई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बता नहीं रहा, लेकिन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर डामाडोल है, मेजोरिटी खो दी गई है, तो भी गवर्नर अपना माइंड यूज कर सकता है और अपने हिसाब से असेंबली डिसॉल्व कर सकता है। आर्टिकल 175 टू जो है उसके तहत गवर्नर जो है वो एड्रेस कर सकता है या मैसेज भेज सकता है हाउस में, है ना, उसको पूरा अधिकार है। अब इसके तहत गवर्नर को यदि लगता है कि हाउस नहीं है तो हाउस को कॉल करके उसमें floor test वो करवा सकता है। 2020 के Shivraj Chauhan and others versus speaker, ये एमपी के एक केस चली गई थी और वहां पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि स्पीकर को पूरा का पूरा अधिकार है यदि वो floor test करवाना चाहता है, if he believed prima facie उसको लगा है कि गवर्नमेंट की डंडी उड़ गई है, ऐसा यदि लगता है तो floor test के लिए वो कॉल कर सकता है। और सेशन नहीं तब गवर्नर कर सकता है, क्योंकि गवर्नर को डिस्क्रिशनरी पावर है अंडर आर्टिकल 163 2 इसके कॉन्टेक्स्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने साथ ही में कहा है कि जो कैप्टिव है एमएलए कहीं है, कहीं पे भी रखे गए हैं, उनको पॉलिटिकल पार्टी दावा नहीं कर सकती कि उनको मिलने का उसको अधिकार है। लेकिन एमएलए वो स्वतंत्र है पूरी तरह, इज अ फ्री इनफ कि वो डिसीजन ले सकता है कि कहाँ पे जाए और कहाँ पे ना जाए। तो काफी जो है कॉन्स्टिट्यूशनल क्रिटिकल एलिमेंट जो है ये डेवलप हो चुका है। Last question, in which province of Afghanistan the epicenter of the earthquake of 22nd June 2022 was located? Afghanistan के कौन से प्रोविंस में 22 जून 2022 का earthquake जो आया था उसका एपिसेंटर है, है ना? A Kandahar, B Nimroz, C Ghazni and D Paktika. Click कीजिए, सिंगल लाइन क्वेश्चन है, मैं क्लिक कर रहा हूं, मैच करो। Answer is D Paktika. Paktika is a province, है ना? देख लेते हैं प्रोविंसेस के कॉन्टेक्स्ट में कहाँ है पक्तिका। ये देखो, ये दिख रहा है, ये पक्तिका है ये, और ये इसमें यहाँ पे, ये अराउंड यहाँ पे जो है, यहाँ पे ये जो है एपिसेंटर था। इसी वजह से खोस्ट ये एरिया पर भी काफी असर गिर गया और पक्तिका पर असर गिर गया था। ये ऊपर में गजनी है, ठीक है। तो ये ऐसा कभी क्वेश्चन आ सकता है, सिंपल क्वेश्चन आ सकता है। और इसी वजह से देखो पाकिस्तान के नजदीक है, इसलिए पाकिस्तान को भी झटका लगा, India के भी इधर नजदीक है, इसलिए India को भी झटका लगा। तो India, पाकिस्तान और Afghanistan तीनों को झटके लगे, लेकिन Afghanistan में काफी कुछ नुकसान हो गया है। चलो देख लेते हैं थोड़ा ब्रीफ में फैक्ट्स। देखो एपिसेंटर दिख रहा है, ये यहाँ पे हो गया है, ठीक है। अब भाई ऐसा है कि 1000 के करीब लोग मारे गए, 1500 के करीब घायल हो गए। अब डेडलीएस्ट इन टू डिकेड्स 1998 के बाद फरवरी 1998 में तखार में हो गया था, जहां पे 2300 लोग मारे गए थे। ये अभी उसके बाद बहुत बड़ा है पहली बार। अब क्यों हो गया ऐसे, why severe destruction? Not just because of the earthquake and its intensity, है ना। हाई डेथ क्यों हो गए? क्योंकि वहां की हाउसेस की क्वालिटी बड़ी पुअर है और एरिया लैंडस्लाइड प्रोन एरिया है और इसी वजह से हो गया है। 6.1 मैग्नीट्यूड का था, डेप्थ बड़ी शैलो थी, 15 kilometre around. It's called as a hypocentre क्योंकि शैलो डेप्थ थी। इसी वजह से जबरदस्त एनर्जी रिलीज हुई जो 37 times more powerful than the Hiroshima bomb. आप समझ सकते हैं 37 हिरोशिमा बॉम्ब्स गिर गए, ऐसा हो गया वो। अब यूएस जियोलॉजिकल सर्वे जो है उसने कैटेगराइज क्या किया है, मॉडिफाइड मर्केली इंटेंसिटी स्केल में इसको स्केल में रखा गया है सीवियर 8, ठीक है। ये भी ध्यान में रखो, कभी पूछते हैं ना। ये शैलो स्ट्राइक स्लिप फॉल्टिंग के वजह से हो गया, ये ध्यान में रखो, शैलो स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट, ठीक है। Afghanistan जो है, ये Afghanistan उसी इस पर है, कॉन्टिनेंटल डिफॉर्मेशन पर है, जहां पे यूरेशियन प्लेट है, ठीक है। अब ये सिस्मिक एक्टिविटी जो है Afghanistan की, ये अरेबियन प्लेट जो है वेस्ट में है, जो इंडियन प्लेट जो ईस्ट में है उसमें वो घुस रही है, सबडक्शन हो रहा है और उसके वजह से ये हलचल होती रहती है। तो दोस्तों पांचों क्वेश्चंस आपको समझ गए। आई होप सो कि ये काफ़ी काम में आने वाले आपके आपके सक्सेस के लिए। अच्छे से पढ़ाई कीजिए और फैक्ट्स को समझ लीजिए। All the best.